से प्याला इंस्ट्रुमेंट आपका आता है सिंपिल माइक्रोस्कोप सिंपिछ माइक्रोस्कोप ऑर कुछ भी नहीं है एक सीधदा måste लैंस आपका सिंपिल मा 1990 ए इस पेश्णी लैंस की सोकल लैंद्छ शोटी यानि केव माइर्ज रखी जाए। स्माल फोकल लेंथ लाज पावर का एक convex length ही simple microscope है उसमें आप handle लगा दीरे पकड़ने में असानी हो जाएगों तो जो magnifying glass होता है magnifying glass भी से बोलते हैं या simple microscope भी बोलते हैं सब ने आपने देखा हुआ handle लगा हुता है उससे छोटे एक्षर बड़े दिखाए जाते ठीक है क्यों दिखाए रहाते हैं क्योंकि convex lens की property है कि जब आपने focus और lens के बीच में object को रखा तो यह virtual और enlarged erect image बनाता है erect virtual और enlarged image बनाता है और यही property magnification के लिए use में ले लिए आती है तो first heading लिख रहे हैं हम simple microscope in near point adjustment यहां इन सारी derivations में एक खास consideration लिया जाएगा क्या हम यह मान कर चल लेते हैं कि हमारी आख lens से बहुत दूर नहीं है lens से लगबग मिली हुई आप देखते भी microscope में जब आप देखेंगे तो आपकी आँख बिलकुल microscope के ips तक पहुँच जाती है वहां जाकर जिखने लेता है तो जो भी angle हमें find करने at i वह सारे एंगिल हम mathematics कहां ले लेंगे mathematically diagram में अपने कहां ले लेंगे एंगिल फॉर्म्ड एड़ लेंज आईपीस लेंज जो हमारी आँख के पास लेंज से उस लेंज पर बनने वाले सारे एंगिल ही कहां मान लिए जाएंगे एंगिल सब्टेंडेट आई तो पहली कंडिशन है आपकी फाइनल इमेज एट लडी डीवी सिंपिल है बिल्कुल यह आपका लेंज कोन्वेक्स लेंज प्रिंसिपल एक्सिस पर एफ और टुए है कि फोकस पॉइंट और लेंस के बीच में आपने अबजेक्ट को प्लेस किया याद रखिएगा कि ऑप्टिकल इंस्टुमेंट से जब हम देखेंगे तो हमेशा फाइनल इमेज वर्ट्योल बननी चाहिए वर्ट्योल बननी चाहिए और नहीं दिखेगी नहीं हमारी आग के पीछे बनेगी फिर हो आग से आगे बने तो वर्ट्योल इमेज दिखाए देगी वर्ट्योल इमेज बनाने के लिए आपने अबजेक्ट को रखा फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं यहां सेंट किया आपने प्रिंसिपल एक्सिस के पैरलल इट पासिस थ्रू कोकस पॉइंट अन्यदर लाइट रेट थ्रू ऑप्टिकल सेंटर पासिस अंडेविएटेड और यह दोनों जो रिफ्रेक्टिड रेज हैं दे आर डाइवर्जिंग आगे दूर हट्ती चलिया रही है तो अब आगे तो इनको कहीं मिलना ही नहीं है क्या करना आपने आपने इन्हें बैक्वर्ड्स एक्स्टेंड कर देना बैक्वर्ड्स बैक्वर्स प्रिद्स कर देना आपने और जहां भी यह मिलती हुई लगती है this is the position of your virtual image यह virtual image की position हो गई virtual image को अक्सर हम dotted बनाया करते है a dash b dash is the virtual image of object a b a b is the object this is your object a b और a dash b dash is the virtual image of object a b अब इस a dash b dash ने जो angle subtend किया है lens पर यही angle है angle subtended by the image at eye a dash b dash के extreme को आपने lens तक मिला लिया this angle is beta अब यह सवाल पैदा होता है this is the angle subtended by object also it object a b बे तो यही angle subtend कर रहा है तो पिर हम इसे angle subtended by image क्यों कह रहे है ना इस अ यह angle subtended by object नहीं है यह यह एंगल सब्टेंडिट बाइब अबजेक्ट नहीं है क्योंकि जब आप माइक्रोस्कोप यूज कर रहे हैं तो एंगल सब्टेंडिड बाइदा ऑबजेक्ट फाइंड करने के लिए कंपल्सरी है कि ऑबजेट को कहां रखा जाए एल्डीडीवी पर रखा जाए इसका तो इमेज लेंगे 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 इस तरह से करनी है कि फाइनल इमेज आपकी पर वाले ऑबजेक्ट कहां रखा जाएगा उससे कोई मतलब नहीं होता है अभी इस बास से कोई मतलब नहीं कि आपक्डिट कहां रखा हुआ है तो दिस जिए नाट दे एंगल सब्टेंडिड एड़ाई में जैट आई क्योंकि आपजेक्ट का एंग्ल सब्टैंट करने के लिए हमाय कंडिशनगी कौन सी कंडिशन फॉलो करने पड़ेंगी एंग्ल से अप्टैंड वा अबजेक्ट जब फाइंड करना है तो अबजेक्ट को हमेशा एल डी डी पर ही रखना पड़ेगा माइक्रोस्कोप वाले केस में अभी हमारा अब्जेक्ट एल्डी डीवी पर नहीं है तो इस नॉट डैंगल सब्टेंड़ बाइंगल बीटा तो आगिया बैंगल अल्फा अल्फा का मतला बैंगल सब्टेंड़ बाइंगल इसके लिए क्या करना होगा इस लेंस को हटा दीज इस लेंस की पॉइंट ओपर अप्टिकल सेंटर पर अपनी आँख लेकर आईए आई की पूजिशन या रखिए और फिर आख से कितने डिस्टेंस पर आपको अब्जेक्ट रखना पड़ेगा ल्डी डीवी पर इसका मतलब वहां जहां पहले आपकी इमेज बन रही थी त तो आपने इस ऑब्जेक्ट को इस ऑब्जेक्ट को उठाकर रखा कहां एल्डी डीवी पर और अब आप बिना लेंग्स के बेर आई से इसे देख रहे हैं कि दिस इस एंगिल अल्फा कि बास समझाए कि यह दो डाइग्राम है सेपरेट डाइग्राम है दो कई बुक्स में यह एंगिल अल्फा फाइंड करने के लिए एक अलग डाइग्राम बना होता है बिल्कुल इस ऑब्जेक्ट के नीचे बना देते हैं वो सॉरी इस इमेज के नीचे बना देते हैं और यहां इसके नीचे बना देते हैं क्या आई यह object बना दिया आपने और यह बना दिया आपने यह आई अलफा लेग दिया इसको ठीक है simple सी बात है यही diagram उठा करके हमने यहां उपर ला दिया दो diagram एक दूसरे के overlap कर रहे हैं यह बनाना आपके लिए required नहीं है इससे थोड़ा आसानी हो जाती जब आप दो diagram एक दूसरे के उपर overlap कर दोगे तो by the definition of magnifying power m equals क्या है beta by alpha ठीक है अब फिर वही बात है कि हम यह जो कुछ भी कर रहे हैं यह पतले लेंस के लिए कर रहे हैं और small aperture के लिए कर रहे हैं चोटे अपर्चर के लिए कर रहे हैं जब आपके इतना बड़ा ना होका छोटा सा अपर्चर होगा तो फिर यह सारे एंगिल alpha बीटा बहुत चोटे होगे चोटे होगे तो फिर for small aperture alpha and beta are very small मतलब एक दो तीन चार डिगरी तक के बस थीख for small angle 10 theta approximately equals theta mathematics की बात है सारी तो फिर magnifying power कितना बन जाएगा magnifying बन जाएगा power 10 beta by 10 alpha अब कुछ भी नहीं ते राम में से 10 alpha 10 beta निकाल करकर रख दो तैन बीटा यहां से निकाल कर लाएंगे हम एभी अपन ओभी से हाला कि यह beta angle subtended भाई a double dash बीडबल डेश है लेकिन यह बीटा angle subtended by a b भी तो है तो इसलिए बीटा को हम यहां से ले कर आएंगे a b अब्जेक्ट ले रहे हो यह अलफा फिर भी नहीं हो सकता क्योंकि यह कंडिशन को फुल्फिल नहीं कर रहा कौन सी कंडिशन को कि आपका होना चाहिए इसलिए 10 बीटा क्या बना आपका अबी अपान ओबी यह आपका टैन बीटा बना एबी बाइ ओबी इस एक काम करता हूँ मैं इस ग्रीन वाले को लिख रहा हूँ एवन बैए वन बीवन हाला कि यह कुछ भी नहीं यह AB की ही नई पूजिशन है अबजेक्ट AB की ही नई पूजिशन है अलफा पाइंड करने के लिए हमें इसे जबजस्ती रखना पड़ा कहां रखना पड़ा एल्डीडीवी पर तो अब हम 10 अलफा निकाल कर लाएंगे A1 B1 by O B1 अब ध्यान से देखें तो AB ही तो A1 B1 पर पहुंचा है तो सिंबल सी बात है क्या कि आपका यहां A1 B1 easy question क्या है A B तो अब आपका M क्या बचा यह तो cancel होगे क्या बचा आपका OB1 by OB substitute कर लिजे values substitute कर लिजे OB आपका क्या है OB है आपका minus U OB1 क्या है B1 is the position of image यह V है जो की actually कितनी है LDDV LDDV जिसे हम लिखते है minus जिसे हम capital D से represent करते है कितनी है minus D है इसलिए अब आपके लिए क्या बना OB1 क्या बन गया minus D OB क्या बन गया बोलो minus U correct यह बना आपका DYU लेकिन magnifying power हमें लानी होती हमेशा focal length की term में magnifying power हमेशा लानी होती focal length की term में तो यहां नहीं छोड़ सकते इस formula के अब इस formula को थोड़ा सा transform करना पड़ेगा by lens formula lens formula क्या है 1 by F is equals to 1 by V minus 1 by U this is lens formula ठीक है अब इसी में आपको value substitute करनी है convex lens के लिए लेंस फॉर्मूला आपके पास क्या है लेंस फॉर्मूला आपके पास है 1 by F equals 1 by V minus 1 by U substituting values for convex lens focal length कितनी है f image कहा बनी है deeper distance of object कितना है यह मैं सोचेगा कि यह माइनस नहीं था यह माइनस क्यों आगी है यह lens formula का यू है और यह यह substitution है तो अब आपके लिए क्या बना 1 by F equals minus 1 by D plus 1 by U पूरी equation को D से multiply कर दीजेए D by F equals minus 1 plus D by U तो D by U क्या बचा 1 plus D by F और यही अभी आपने क्या कहा था magnifying power 1 plus D by F magnifying power of simple microscope प्यंशो तो